इसको हम देख रहे थे, पीछे हमने क्वेश्चंस किए हैं कुछ, अब देखते हैं एप्लीकेशंस ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। अब बेसिकली चलिए मैं आपको अभी बोर्ड के ऊपर ही बताता हूं ये, राइट। सो आपको दो एप्लीकेशंस देखने हैं मेनली इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के। वो है, देखिए पहले जो थे इक्विलिब्रियम की कैरेक्टरिस्टिक्स भी कहा जाता है उनको, तो वो तो हो गया आपका। तो अब एप्लीकेशंस ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट में हमको दो देखनी है चीजें, to determine the direction of reaction and to find the equilibrium concentration. मतलब क्या है, अगर कोई रिएक्शन है आपके पास A plus B giving C, तो अब देख लो जब ये रिवर्सिबल रिएक्शन होती है ना, तो ये दोनों डायरेक्शंस में होती है। ये reversible reaction occurs in both the directions. मतलब कोई वेसल है तो इसमें ए, बी और सी होंगे। अब जब ये रिएक्शन स्टार्ट होती है तो इक्विलिब्रियम आने से पहले, इक्विलिब्रियम आने से पहले आपको एक बात याद होनी चाहिए कि ये रिएक्शन किसी फिक्स डायरेक्शन में हो रही होती है, राइट। तो चलिए, अब जब ये रिएक्शन हो रही होती है ना, तो ये रिएक्शन शुरू में, मान लो आपने इस कंटेनर में ए और बी लिए और सी है ही नहीं, तो शुरू में ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में ही होती है, और जब धीरे धीरे सी बढ़ता है तब ये रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में भी होने लगती है, राइट, बैकवर्ड डायरेक्शन में होने लगती है। तो ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके फाइनली इक्विलिब्रियम आता है जब फॉरवर्ड रिएक्शन का rate equal to backward reaction हो जाता है, और अब बोलते हैं हम कि रिएक्शन इक्विलिब्रियम में आ गई। तो हमारे पास दो चीजें हैं। क्या चीजें हैं? जब ये रिवर्सिबल रिएक्शन होती है ना, तो दो चीजें होती है। क्या होती है? एक before equilibrium and after equilibrium. इस आफ्टर इक्विलिब्रियम को हम एट इक्विलिब्रियम भी कह सकते हैं, आफ्टर इक्विलिब्रियम को हम एट इक्विलिब्रियम भी कह सकते हैं, ये बात भी याद रखनी। एक मिनट कर रहा हूं मैं सबको म्यूट। यस बेटे, हाँ। तो, तो अगर कोई भी आ, मतलब रिएक्शन है तो बिफोर और आफ्टर इक्विलिब्रियम। अब आफ्टर इक्विलिब्रियम को हम एट इक्विलिब्रियम भी कह सकते हैं, क्योंकि इक्विलिब्रियम आने के बाद कुछ होता नहीं है, इक्विलिब्रियम ही रहता है, राइट। सो एट इक्विलिब्रियम या फिर आफ्टर इक्विलिब्रियम, ये दोनों चीजें एक जैसी ही है। इक्विलिब्रियम आया उसके बाद इक्विलिब्रियम ही रहता है। सो कहीं पर आपको आफ्टर इक्विलिब्रियम कहेंगे या फिर एट इक्विलिब्रियम कहेंगे। अब बेसिकली, बेसिकली होगा ये कि जब इक्विलिब्रियम आता है और इक्विलिब्रियम आने से पहले, जब इक्विलिब्रियम आया नहीं होता तब क्या होता है, देखिए मान लीजिए ऐसा है, राइट। तो इक्विलिब्रियम आने से पहले, एक मिनट, हाँ, तो अब देखो, तो इक्विलिब्रियम आने से पहले तो R F is equal to R B ऐसा होता नहीं। सो बिफोर इक्विलिब्रियम एक तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में ज्यादा होता है या फिर बैकवर्ड डायरेक्शन में। अब देखो, अगर आपने ए और बी लेके रिएक्शन स्टार्ट की तो फॉरवर्ड रिएक्शन ज्यादा होगी, बैकवर्ड कम होगी जब तक इक्विलिब्रियम आता है। रिएक्शन को आप सी से भी स्टार्ट कर सकते हो, इस वेसल में आपने सी लिया और सी से अगर आपने स्टार्ट किया तो सी से ए और बी फॉर्म होंगे, तो तब आपकी बैकवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन ज्यादा होगी। मैं क्या बोल रहा हूं, अगर आपने रिएक्शन स्टार्ट की ए और बी से तो forward reaction rate will be greater than backward reaction. और अगर आपने उल्टा किया, सी को लेकर रिएक्शन स्टार्ट की, क्योंकि मैंने बोला ना रिवर्सिबल रिएक्शन में दोनों में से कोई भी रिएक्टेंट हो सकता है, तो बैकवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन होगी, उस केस में RB should be greater than RF. क्या ये आपको समझ में आया? पहले ये दो, ये दो सेंटेंसेस, ये दोनों चीजें बिफोर इक्विलिब्रियम होती है। यस और नो बोलो एक बार, समझा या नहीं ये जो मैंने बोला? इक्विलिब्रियम आने से पहले एक तो ये हो सकता है या फिर ये हो सकता है, यस और नो, राइट। ये आपको समझ में आया? अब आगे देखते हैं। और इक्विलिब्रियम आने के बाद यानी एट इक्विलिब्रियम या फिर आफ्टर इक्विलिब्रियम ये होता है। अब इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के का एप्लीकेशन एट इक्विलिब्रियम भी एक है और बिफोर इक्विलिब्रियम भी एक है। बिफोर इक्विलिब्रियम क्या है कि हमको देखना है कि फॉरवर्ड रिएक्शन ज्यादा हो रही है या बैकवर्ड। अगर फॉरवर्ड रिएक्शन ज्यादा हो रही है तो हम बोलते हैं कि ये रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जा रही है, और बैकवर्ड रिएक्शन ज्यादा हो रही है तो हम बोलते हैं कि रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में जा रही है। ये बात भी क्लियर है? रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाना, रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में जाना। और जब इक्विलिब्रियम आता है तो रिएक्शन ना फॉरवर्ड में जा रही है ना बैकवर्ड में जा रही है, क्योंकि दोनों की रेट सेम है। So before equilibrium this K is used to find the direction of the reaction. ये है उसका पहला application, whether it is backward direction और it is forward direction. And at equilibrium this K is used, at equilibrium this K is used to find the concentration.
of reactants और प्रोडक्ट्स। मतलब जब इक्विलिब्रियम आता है तो इक्विलिब्रियम आने के बाद इसका कॉन्सेंट्रेशन कितना है, इसका कितना है, इसका कितना है, या फिर इन दोनों का दिया है तो इसका कितना होगा, इन दोनों का दिया है तो इसका कॉन्सेंट्रेशन कितना होगा एट इक्विलिब्रियम, ये फाइंड आउट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। So K is used to find direction of the reaction before equilibrium and K is also used to find the concentration of reactants and products at equilibrium या फिर आफ्टर इक्विलिब्रियम। ये दो एप्लीकेशंस हमको K के देखने हैं अब इसके बाद। आपको ये समझ में आया कि एप्लीकेशंस क्या-क्या देखने हैं आपको, राइट? एप्लीकेशंस क्या-क्या देखने हैं ये समझ में आया? Have you got this, right? अब पहला एप्लीकेशन देखते हैं हम। पहला एप्लीकेशन वो है टू फाइंड द डायरेक्शन। अब देखिए, जब ये रिएक्शन होती है, स्टार्ट की है हमने रिएक्शन अभी अभी, मतलब जब शुरू है ये रिएक्शन तब क्या होता है, यहाँ पे आपका मान लीजिए मैं सिंपल सी रिएक्शन लेता हूँ, P या फिर R going to P, right? जब रिएक्शन शुरू होती है, मतलब मान लीजिए R से आपने शुरू कर दी, तो इक्विलिब्रियम तो बहुत देर बाद आएगा, इक्विलिब्रियम कुछ देर बाद आएगा, बहुत देर बाद आएगा, कुछ देर बाद आएगा, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका प्रॉब्लम क्यों नहीं है? क्योंकि किसी रिएक्शन में बहुत ही फास्ट आ सकता है, किसी रिएक्शन में स्लो आ सकता है। अब जब इक्विलिब्रियम आ रहा है तब तक क्या होता है, इनके कॉन्सेंट्रेशन चेंज होते रहते हैं। मान लीजिए ये आर और ये पी, ठीक से देख लीजिए, ठीक है, ऐसा है, ठीक है। अब इसका कॉन्सेंट्रेशन शुरू में मान लीजिए 100 था और इसका तो जीरो है क्योंकि हमने आर से शुरू किया रिएक्शन, तो धीरे धीरे इसका कॉन्सेंट्रेशन कम होता है। हमने ये भी देखा है, ये ग्राफ प्रोडक्ट के कॉन्सेंट्रेशन ऐसे बढ़ते हैं और रिएक्टेंट के कॉन्सेंट्रेशन ऐसे घटते हैं, राइट। ये है रिएक्टेंट, ये प्रोडक्ट, ये हमने ग्राफ देखा था। तो धीरे धीरे रिएक्टेंट का कॉन्सेंट्रेशन घटते जाएगा, 90, 80, 70, ये इस तरीके से लीनियरली नहीं होता, लेकिन मैं लिख रहा हूँ समझने के लिए। और इसके 0, 10, 20 ऐसा कुछ होते जाएगा, 30, फिर क्या होगा 60, इसका मान लो 40 हो गया, और यहाँ पे आ गया इक्विलिब्रियम, मतलब फॉरवर्ड रिएक्शन और बैकवर्ड रिएक्शन का रेट सेम हो गया। अब ये नहीं बोलना कि इक्विलिब्रियम आ गया तो इन दोनों का सेम होना चाहिए कॉन्सेंट्रेशन, नो, इन दोनों का कॉन्सेंट्रेशन सेम होना कोई जरूरी बात नहीं है, इन दोनों का कॉन्सेंट्रेशन अलग-अलग हो सकता है, लेकिन इक्विलिब्रियम आने के बाद इनके कॉन्सेंट्रेशन चेंज नहीं होंगे, मतलब इसके बाद इसका 60 ही रहेगा कितनी भी देर बाद देखो, और इसका 40 ही रहेगा कितनी भी देर बाद आप देखो।
इसे बोलते हैं इक्विलिब्रियम। आपको ये नहीं लगना चाहिए कि इक्विलिब्रियम है, इसका मतलब कॉन्सेंट्रेशन इन दोनों का इक्वल होना चाहिए। नो, इन दोनों का कॉन्सेंट्रेशन इक्वल होने की कोई जरूरी है क्या? ये is it necessary that the concentration at equilibrium should be same? बोलो एक बार, इज इट नेसेसरी? बोलो एक बार फटाफट। No, it is not necessary, but constant होना चाहिए। तो इक्विलिब्रियम आने के बाद इनके जो कॉन्सेंट्रेशंस है वो कांस्टेंट हो जाएँगे, जो कि मैंने आपको दिखाया है। ये, ये यहाँ पे देखिए 60 है तो इसका 60 रहेगा, 40 है तो 40। तो अब देखिए, अब आपको पता है कि K is equal to क्या है इस रिएक्शन के लिए, concentration of P divided by concentration of R। अब यहाँ पे अगर मैं निकालता हूँ, अब इसको तो छोड़ दीजिए, इसको, इसको अगर ले गए, मैं यहाँ पे कुछ वैल्यू निकाल रहा हूँ, एक रेशियो निकाल रहा हूँ, P divided by R, P divided by R निकालता हूँ। अगर ये है पहली रीडिंग, ये है दूसरी रीडिंग, मतलब दो से दो मिनट बाद, ये 3 मिनट बाद, after 4 minute, after 5 minute, after 6 minute, 7 minute, 8 minute, कुछ ऐसा हो रहा है। तो, अ, अब एक्चुअली ये तो 0 मिनट की होनी चाहिए, ये 0 मिनट की होनी चाहिए, क्योंकि शुरू हुआ है जब तो 1 मिनट नहीं होता, राइट? 0 मिनट की है तो 0 minute, at the end of 1 minute, 2 minute, 3 minute, 4 minute, 5, 6। अब देखते हैं आगे। सो शुरू में अगर हम ये रेशियो निकालेंगे P by R, तो ये कितना आएगा, 0 बाय 100 आएगा 0। ये आएगा आपका 10 बाय 90 आएगा 1 बाय 9, 20 बाय 80 आएगा 1 बाय 4, 30 बाय 70 3 बाय 7, ये इस तरीके से। यहाँ पे देखोगे तो 4 बाय 6, नीचे अब 4 बाय 6 कंटिन्यू। अब यहाँ पे ये जो रेशियो है ये तो बदल रहा है, राइट? लेकिन यहाँ से यहाँ तक उसको इक्विलिब्रियम कांस्टेंट नहीं कहा जाता। ये यहाँ पे आपका इक्विलिब्रियम आया है ना, ये इस पॉइंट पे आपका इक्विलिब्रियम आया है, तो इस पॉइंट के बाद ही इस रेशियो को, इस रेशियो को इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कहा जाता है।
और इसके बाद ये कांस्टेंट ही है, देखा ना, इसलिए इसको इक्विलिब्रियम आने के बाद जो कांस्टेंट रहता है उसे हम इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कहते हैं। अब उससे पहले कॉन्सेंट्रेशन का जो रेशियो है, जो एक्चुअली कैलकुलेट हम के की तरह ही कर रहे हैं, लेकिन इसको हम इक्विलिब्रियम कांस्टेंट नहीं कहते, क्योंकि एक बात याद रखना, के में ये जो होता है ना, ये होता है concentration of P and concentration of R at equilibrium, at equilibrium या फिर आफ्टर इक्विलिब्रियम। तो यहाँ तो इक्विलिब्रियम है ही नहीं, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं, इसके बाद इक्विलिब्रियम है, इसलिए इसके बाद इनके कॉन्सेंट्रेशन का रेशियो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कहलाएगा। लेकिन इक्विलिब्रियम आने से पहले जो इनका रेशियो आता है, जो कि हमेशा चेंज हो रहा है, इसे बोलते हैं रिएक्शन कोशंट क्यू। इसको बोलते हैं reaction quotient, reaction quotient Q. तो आपको समझ में आया कि what is the difference between K and Q? बोलो एक बार, बोलो एक बार, what is the difference between K and Q? आपको समझ में आया क्यू क्या होता है और के क्या होता है? इक्विलिब्रियम आने से पहले जो रेशियो होता है उसे हम रिएक्शन कोशंट कहते हैं, और इक्विलिब्रियम आने के बाद जो आता है उसे के कहते हैं। मतलब reaction quotient becomes K after equilibrium. तो इसको हम क्यू भी कह सकते हैं, Q at equilibrium. Q at equilibrium is called as K. Q at equilibrium is called as K. Q at equilibrium is called as K. और उससे पहले क्यू ही कहा जाता है। मतलब ये क्यू नहीं है ऐसा नहीं है, ये भी क्यू ही है, लेकिन इसकी वैल्यू फिक्स हो जाती है, तब इस क्यू को एक स्पेशल नाम आता है, उसे बोलते हैं इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। और हमेशा याद रखना है, रिएक्शन तब तक चलती रहती है, रिएक्शन तब तक चलती रहती है जब तक इस क्यू की वैल्यू के नहीं होती, जब तक इस क्यू की वैल्यू के नहीं होती। क्या ये आपको समझ में आया? रिवर्सिबल रिएक्शन तब तक चलेगी जब तक क्यू की value, the value of Q does not become K. The reaction will go on until and unless the Q becomes K. समझ में आया? ओके, टाकतो, ठीक है, माहिती, टेंशन घेऊ नका। समझ में आया ये? अब चलिए आगे, चलिए आगे। सो आर गिव्स पी, यहाँ पे हमने देखा कि आर से शुरू करने के बाद ये पी, और आपने धीरे धीरे यहाँ पे कुछ नोट भी किया होगा। देखिए जो ये जो आर रेशियो हमने निकाला था ना, क्यू, क्यू, वो धीरे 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 क्या हो रहा था, बढ़ रहा था। अब यहाँ पे क्यू is equal to क्या है, P upon Q, P, P upon R.
और शुरू हमने यहाँ से किया था ना तो ये प्रोडक्ट धीरे धीरे बढ़ रहे थे। लेकिन अगर हमने शुरू यहाँ से किया तो ये शुरू में ज़ीरो होगा और ये हंड्रेड होंगे। और ये कम होगा फिर 90, 80, 70, 60, 50 और 40 तक आएगा क्योंकि हमने देखा है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इस रिएक्शन का क्या है हमने हाइपोथेटिकली माना है वो माना है K is equal to four by six. तो ये पहले ज़ीरो है फिर ये दस होगा ये ट्वेंटी होगा थर्टी होगा ये फोर्टी होगा फिफ्टी फिर सिक्सटी। अब इसके बाद ये सिक्सटी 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 रहेगा ये फोर्टी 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 रहेगा। मतलब हम रिएक्शन यहाँ से भी शुरू कर सकते हैं यहाँ से भी। अगर यहाँ से शुरू की तो इसका कॉन्सेंट्रेशन धीरे धीरे कम होते जाएगा और यहाँ से शुरू की तो इसका कॉन्सेंट्रेशन धीरे धीरे कम होगा और इसका कॉन्सेंट्रेशन धीरे धीरे बढ़ेगा। इधर वाली जो केस थी मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, जो कि हमने रिएक्शन कैसे शुरू की थी? रिएक्टेंट से शुरू की थी मतलब 100, 90, 80, 70, 60 और इसके बाद ये कांस्टेंट हो गया था। ये zero, ten, twenty, thirty, forty और इसके बाद ये कांस्टेंट हो गया था। और हमने देखा कि Q की वैल्यू यहाँ पे ज़ीरो थी, फिर यहाँ पे वन बाय नाइन, फिर इसके बाद अगर देखोगे आप तो ये मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ two by eight, one by four नहीं लिखूँगा मैं, तो यहाँ पे थ्री बाय सेवन, यहाँ पे फोर बाय सिक्स और नीचे four by six, four by six. यहाँ पे देखोगे तो रिएक्टेंट धीरे धीरे बढ़ रहा है, यहाँ पे देखोगे तो रिएक्टेंट धीरे धीरे कम हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे रिएक्शन are से शुरू की है, यहाँ पे रिएक्शन पी से शुरू की है। अब यहाँ पे क्या आएगा क्यू, क्यू यहाँ पे देखोगे तो पी बाय are मतलब इनफाइनाइट पहले तो, फिर 90 by ten nine, eighty by twenty eight by four यानी four, sorry eight by two यानी four, seventy by thirty cancel, seven by three यानी कितना आएगा ये? थ्री टू जा six, two point three, six by four, sorry हाँ सही है ना, सिक्स बाय फोर यानी वन पॉइंट फाइव, ये फिफ्टी बाय फिफ्टी यानी वन, और उसके बाद फोर बाय सिक्स यानी ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ से यहाँ तक, मतलब जब हम रिएक्शन प्रोडक्ट से शुरू करते हैं, ठीक से देखो आपके पास इक्विलिब्रियम में ऐसा है कुछ, ये है आर जो कि 60 है और प्रोडक्ट है आपका 40, इस तरीके से प्रोडक्ट थोड़ा कम है, आर थोड़ा ज्यादा है। तो ये है इक्विलिब्रियम की कंडीशन।
इस रिएक्शन को हमने शुरू किया आर से, मतलब क्या था, आर बहुत ही कम, मतलब जीरो ही था एक्चुअली, लेकिन मैं थोड़ा कम दिखाता हूं, और प्रोडक्ट बहुत ज्यादा था। ये हो गई इस रिएक्शन की बात। इस रिएक्शन की बात की जाए तो इक्विलिब्रियम आने से पहले आर ज्यादा था, इधर आर कम था, समझ रहा है ना? तो आपको एक बात समझ रही होंगी, ठीक से देखो, ये जो पूरी सिचुएशंस है, इन पूरी सिचुएशन में ये के और ये है क्यू ऊपर वाला, ठीक है ना, ये नाइन इनफाइनाइट, तो क्यू धीरे धीरे कम हो रहा है, और यहाँ पे देखोगे तो क्यू धीरे धीरे बढ़ रहा है। ये देखो आप, ये क्यू जो है धीरे धीरे बढ़ रहा है, और ये जो फाइनली वैल्यू आई ना, ये, ये, ये वैल्यू और ये वैल्यू सेम ही है, पॉइंट सिक्स सेवन। इधर से क्यू, ये अगर देखोगे तो ये पॉइंट वन, मैं रफली निकाल रहा हूं मैं, पॉइंट वन फाइव नहीं कितना, पॉइंट टू फाइव, फिर पॉइंट फोर, रफली निकाल रहा हूं, पॉइंट सिक्स। यहाँ पे क्यू की वैल्यू धीरे धीरे बढ़ रही है, यहाँ पे क्यू की वैल्यू धीरे धीरे कम हो रही है। मतलब क्या हो रहा है जरा ठीक से देखो। अभी ये जो रिएक्शन शुरू हुई तो इसके स, ये जो ऊपर वाले सभी के पार्ट है ना, ये सभी, ये पूरा पार्ट इक्विलिब्रियम आने से पहले यहाँ पर क्यू हमेशा इस के से बड़ा है। Q is always greater than K in this situations. और अगर आप ये सिचुएशंस देखोगे ना, ये पूरी की पूरी सिचुएशंस, तो इन पूरे सिचुएशंस में ये जो Q है ना, ये Q इस K से छोटा है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, इस केस में Q is less than K। जरा एक बार मुझे बताओ, क्या ये आपको समझ में आ रहा है? यहाँ तक मैंने जो बोला, यहाँ तक मैंने जो बोला समझ में आया? मतलब जब भी आप रिएक्शन शुरू करते हो, एक तो रिएक्टेंट से शुरू कर सकते हो या फिर प्रोडक्ट से। अब ऐसा भी नहीं है, कभी-कभी तो क्या होता है ना कि कुछ रिएक्टेंट भी होते हैं, कुछ प्रोडक्ट भी होते हैं। मतलब यहाँ से शुरू कर दी रिएक्शन, ऐसा भी हो सकता है ना। रिएक्टेंट 20 ले लिया, प्रोडक्ट 80 ले लिया, यहाँ से शुरू करो। अब कहीं से भी शुरू करो, उसकी क्यू की वैल्यू एक तो के से बड़ी हो सकती है या फिर के से छोटी हो सकती है इक्विलिब्रियम आने से पहले। और जब इक्विलिब्रियम आता है तो क्यू की वैल्यू के जितनी बन जाती है। मतलब हमारे पास दो केसेस है बिफोर इक्विलिब्रियम, एक तो Q K से बड़ा है या फिर Q K से छोटा है। और हर केस में, हर केस में ये देखिए यहाँ पे K है, Q एक तो छोटा हो सकता है या फिर बड़ा हो सकता है, और हर केस में Q try कर रहा है कि वो K की तरफ जाए। यहाँ पे भी देखिए Q बहुत बड़ा है तो धीरे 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 करके K बन गया, छोटा बन गया। यहाँ पे Q बहुत छोटा है शुरू में, तो ये धीरे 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 करके क्या हो गया, फाइनली बढ़ के K बन गया। मतलब Q की टेंडेंसी क्या है, K बनना। ये तो समझ में आ गया आपको। अब मैं बोलता हूँ, देखिए अब मैं दो चीजें आपको बोल रहा हूँ इस रिएक्शन में। मान लीजिए आपके पास क्या कंडीशन है, Q is greater than K, Q is less than K and Q finally equal to K, ऐसा हो जाता है। जब Q greater than K होता है, अब Q क्या है आपका, P upon R, P upon R. जब Q K से बड़ा है, Q बड़ा है मतलब P ज्यादा है, राइट? P ज्यादा है, R कम है। P ज्यादा है क्योंकि Q बड़ा है मतलब P ज्यादा है। जब P ज्यादा होते हैं मतलब इक्विलिब्रियम के कंपैरिजन में, इक्विलिब्रियम के कंपैरिजन में जब P ज्यादा होता है तब रिएक्शन मतलब Q छोटा होने की कोशिश करता है। Q बड़ा है ना, ये यहाँ पे मैं दिखाता भी हूँ आपको, ये यहाँ पे ये आपका K है और पहली केस में Q बड़ा है मतलब इधर है Q, Q बड़ा है इसका मतलब P ज्यादा है, मतलब यहाँ से आपने रिएक्शन शुरू की तो Q इधर आना चाहता है, Q इधर आना चाहता है मतलब Q छोटा होना चाहता है, Q छोटा होना चाहता है मतलब P कम होना चाहता है या बढ़ना चाहता है? बोलो एक बार फटाफट। P wants to become less और more? When Q wants to become less, then what about P? P wants to become less. Very good. So simple सी बात है। तो P कम होना चाहता है और R बढ़ना चाहता है। P कम होना चाहता है, P का कॉन्सेंट्रेशन कम होना चाहता है, R का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ना चाहता है, तो रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में होना चाहती है या बैकवर्ड? बोलो एक बार फटाफट, फॉरवर्ड या बैकवर्ड? बोलते रहो बेटे, और प्राइवेटली मैसेज किया करो। ज्यादातर क्वेश्चन के आंसर जो देने हैं ना वो प्राइवेटली होने चाहिए, so that I can understand how many students are understanding me and how many are not. मैं एक बार फिर से बोल रहा हूँ, यस बैकवर्ड डायरेक्शन, बहुत ही अच्छे, बहुत ही लाजवाब। प्राइवेटली आप आंसर दिया करो प्लीज, मैं बार-बार बो-, आपको बोल रहा हूँ, प्राइवेटली आंसर दिया करो। सो बैकवर्ड डायरेक्शन में होना चाहिए। इसका मतलब है when Q is greater than K then reaction goes in backward direction. अब भाई इसका मतलब ये नहीं कि फॉरवर्ड डायरेक्शन में नहीं जाती, रिवर्सिबल रिएक्शन दोनों दिशाओं में होती रहती है, होती रहती है, होती रहती है, लेकिन बैकवर्ड रिएक्शन का rate greater than forward reaction होगा। इसका मतलब ये नहीं कि फॉरवर्ड होती ही नहीं, होती है, लेकिन बैकवर्ड का जो रेट है वो ज्यादा होगा। अब when Q is less than K, Q is less than K, अब Q less than K है तो क्या होगा? इधर है Q, Q इधर जाना चाहेगा, Q has always the tendency to go towards K. Now the Q wants to get go towards K means Q wants to increase its value. Q wants to increase its value means P wants to increase its value. When P wants to increase its value, it means forward reaction ज्यादा होनी चाहिए, बैकवर्ड रिएक्शन कम होनी चाहिए। सो सिंपल सी बात है, rate of forward reaction should be greater than rate of backward reaction and therefore the net reaction will go in forward direction. और जब Q equal to K है तो आपको बताने की जरूरत नहीं है, ना बैकवर्ड होगा ना forward, it is at equilibrium. ये इक्विलिब्रियम पे होता है, रिएक्शन इक्विलिब्रियम पे है ऐसा हम कहेंगे, and we will conclude that rate of forward reaction is equal to rate of backward reaction. क्या आपको अब शुरू करते हैं आगे। सो, ये बैकवर्ड है, ये फॉरवर्ड है, ये इक्विलिब्रियम है, ये सब कुछ आपको समझ में आ गया, राइट? ये तीनों केसेस, इसका मतलब है हम Q और K की जानकारी से रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में हो रही है या बैकवर्ड डायरेक्शन में हो रही है ये पता लगा सकते हैं, राइट? सो फर्स्ट एप्लीकेशन हमारा to determine the direction of reaction whether forward और बैकवर्ड, ये हम यहाँ से निकाल सकते हैं, राइट? ये हो गया अपना। अब हम एक क्वेश्चन करते हैं इसके ऊपर, जिससे कि आपको मैंने जो पढ़ाया उसका क्लैरिफिकेशन और डिटेल में आ जाएगा। So first application of K is to determine the direction of reaction before equilibrium, क्योंकि एट इक्विलिब्रियम तो डायरेक्शन की जरूरत ही नहीं है, फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों सेम रेट से होते हैं। सो, अगर आपको मान लीजिए ऐसी कोई रिएक्शन दी है, राइट, आपको ऐसी कोई रिएक्शन दे दी है, A plus B gives to C, A ये एक्वेस है, B सॉलिड है, गिव्स टू C, राइट, ये भी एक्वेस है।
या हाँ ठीक है, और इसके K की वैल्यू दी है आपको 100, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इसका 100 है, और आपको बोला है इक्विलिब्रियम आने के बाद K की वैल्यू ये है, और इक्विलिब्रियम आने से पहले at certain time A, B और C इनका कॉन्सेंट्रेशन मेजर किया है। Concentration of A is equal to 4 and concentration of C is equal to 2। इसके यूनिट छोड़ दो, कोई जरूरत नहीं है। We have to predict the direction in which reaction will occur. किस डायरेक्शन में रिएक्शन होगी, बैकवर्ड या फॉरवर्ड डायरेक्शन में नेट हो रही है, कहां पे हो रही है ये देखना है। सो, इसका सॉल्यूशन क्या रहेगा बेटे, रिएक्शन, सॉरी इसका क्यू निकालेंगे हम सबसे पहले। So Q of the reaction is product upon reactant, concentration of C square upon concentration of A ले लिया मैंने। चलिए मैंने बी नहीं लिया, क्यों नहीं लिया बोलो एक बार फटाफट, come on. Why I have not taken B, why I have not taken B? बहुत अच्छे, बहुत ही अच्छे बेटे, because it is solid. ये सॉलिड है, इसकी वजह से ये यहां पे नहीं लिया गया है। तो चलिए, this is solid, pure solid, and it is not taken in calculation of Q and K. So what is C? C square upon what is A? A is 4, so it becomes 4 upon 4. So Q की वैल्यू 1 आ गई। अब Q और K को अगर हम कंपेयर करेंगे, इस टाइम पे Q है 1, लेकिन K की वैल्यू 100 दी हुई है। K तो कांस्टेंट रहता है, but Q is less than K, ये हमको दिख रहा है। Now Q is less than K, और जब ऐसा होता है तो आप मुझे बताएंगे फॉरवर्ड डायरेक्शन में होगी रिएक्शन या बैकवर्ड में होगी? कम ऑन बोलो एक बार, फॉरवर्ड में होगी या बैकवर्ड में होगी? कम ऑन। जब ऐसा होता है Q is less than K, yes, Q is less than K, इसका मतलब रिएक्शन होती है फॉरवर्ड डायरेक्शन में, क्योंकि Q बढ़ाना चाहता है खुद को। जब Q खुद को बढ़ाना चाहता है, Q बढ़ना चाहता है मतलब प्रोडक्ट बढ़ने चाहते हैं, प्रोडक्ट बढ़ना चाहते हैं मतलब फॉरवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन होगी। इस तरीके से आपको इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है, राइट? ओके, फिर मान लीजिए आपको मैं ऐसा एक देता हूं, आपको मैंने ये बोला ना Q less than K हो सकता है, Q greater than K हो सकता है, Q equal to K हो सकता है। Q जब छोटा होता है तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में होगी, Q जब बड़ा होता है तो बैकवर्ड डायरेक्शन में होगी, और ये तो मतलब इक्विलिब्रियम है, ना फॉरवर्ड ना बैकवर्ड। अब मान लीजिए आपको एक ऐसी रिएक्शन दे दी है P क्या लिखा है इसने, हाँ, P plus two Q gives R. कितना आर है भैया? थ्री आर। अब इस पे ना सॉलिड एक्वेस ना कुछ भी नहीं लिखा है, इसका मतलब, इसका मतलब ये तो ये गैसेस है या फिर एक्वेस है, मतलब सॉलिड नहीं है। अगर सॉलिड होता तो यहाँ पे मैं लिख देता। तो आपको दिया है इसका concentration at certain time point two, इसका दिया है पॉइंट वन और इसका दिया है टू, और इस रिएक्शन का के दिया है आपको के इक्वल टू टू। तो चलो मुझे बताओ ये रिएक्शन इस समय फॉरवर्ड में हो रही होगी नेट या बैकवर्ड में? फटाफट कैलकुलेट करके बताना है आपको, फटाफट। बहुत ही सही आंसर दिए हैं आप लोगों ने, बहुत ही अच्छे बेटे। रिएक्शन होगी आपकी बैकवर्ड डायरेक्शन में, बैकवर्ड डायरेक्शन में। एक हिंट दे देता हूँ, पहले इसका क्यू निकालना है, इसका क्यू फोर थाउजेंड आता है और Q is greater than K आ रहा है, इसलिए ये बैकवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन होगी, राइट। बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोग ये कर रहे हो। उसके बाद ये तो आपके दो क्या हो गए, ये पहला एप्लीकेशन हो गया, राइट। अब आपको दूसरा एप्लीकेशन देखना है, वो एप्लीकेशन है to find the equilibrium concentration, to find the equilibrium concentration. तो उसके लिए हम सबसे पहले देखते हैं कुछ बेसिक बातें, बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें, बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें। स्क्रीन पे चलते हैं हम। ये आ गई स्क्रीन, जो कि हमने ऑलरेडी, अ, सॉल्यूशन में देखा है, सॉल्यूशन और कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज में ऑलरेडी ये देखा है, लेकिन फिर भी एक बार फिर से, लेकिन एक्चुअली डिग्री ऑफ डिसोसिएशन यहाँ पे आता है बेटे। मैं बोलता था ना, जब सॉल्यूशन आपको पढ़ा रहा था ना, तब मैं बोल रहा था कि इस चैप्टर में आता है ये डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। तो हमको फाइंड आउट करना है। देखिए मैंने बोला के के दो एप्लीकेशन हमको देखने हैं। एक एप्लीकेशन था to find the extent, sorry, to find the direction of the reaction, और दूसरा एप्लीकेशन है to find the extent of reaction, या फिर, या फिर, या फिर to find the equilibrium concentration, to find the equilibrium concentration of various reactants and products. ये सीखने से पहले हम सीखेंगे What is degree of dissociation? What is degree of dissociation? तो हमने ऑलरेडी देखा हुआ है। डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, डिसोसिएशन का दूसरा नाम है एक्सटेंट ऑफ रिएक्शन, या फिर इसका और एक नाम है degree of completion of reaction. Degree of dissociation को ही extent of reaction, degree of completion भी कहते हैं। अब बेसिकली क्या होता है ना, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन कब यूज करते हैं? जब आपके पास ए बी नाम का इलेक्ट्रोलाइट हो और वो अगर डिसोसिएट हो रहा हो, तब हम डिग्री ऑफ डिसोसिएशन का इस्तेमाल करते हैं। अब इसके बारे में डिटेल में हम कल देखेंगे, आज ये पॉसिबल नहीं है शायद। ओके, आप पहले स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। आपको लिखना क्या क्या है मैं बताता हूं। ये यहां से लिखना है, राइट, ये वाला, ये वाला, फिर आपको लिखना है ये वाला, फिर आपको लिखना है ये वाला भी, राइट। अब ले लो स्क्रीनशॉट फटाफट। चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, हो गया, राइट। नेक्स्ट पेज, इसका ले लो, 1 2 3 4 5। अब इसका ले लो, 1 2 3 4 5। चलो स्क्रीनशॉट हो गए। बाय बाय, आप लिखते रहिए अभी। Let us meet tomorrow, right, bye bye. लेकिन लिखना अभी है आपको, कल परसों नहीं।